तो welcome है फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि bbmku का admit card kaise download करें, ठीक। तो कोयलांचल यूनिवर्सिटी का देखिए admit card download करने के लिए करना क्या होगा, सबसे पहले आप अपना मोबाइल ओपन कर लीजिए, मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र खोल लीजिए, ठीक, या गूगल। उसके बाद आपको सर्च मारना है bbmku, बस ये चीज़ आप जैसे ही सर्च मारेंगे आपका मोबाइल में इस तरह का आ जाएगा। आपको करना क्या है, ये वाला को जो दिख रहा है bbmku, इसको क्लिक करना है। इसको क्लिक करेंगे तब आपके सामने इस टाइप का खुलेगा। अब आपको यहाँ पे ये जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं ऊपर में, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक लिखा लिखा आ रहा है कि डेस्कटॉप साइट, मतलब कि जो आपका मोबाइल है वह कंप्यूटर की तरफ हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे आ जाने के बाद आपको admit card, ये जो दिख रहा है admit card का ऑप्शन, यहाँ पे देखिए, इसको क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पेज ओपन होगा। ये पेज खुल गया। अब आपको क्या करना है, ये देखिए फिर से आपको यहाँ पे डेस्कटॉप साइट करना है। चलिए तो डेस्कटॉप साइट हो जाएगा और ये दूसरे टाइप से खुलेगा, ठीक। ये हो गया कंप्यूटर की तरह। अब आपको जब भी admit card download करना हो या फिर रिजल्ट देखना हो तो यहाँ से आप रिजल्ट और admit card देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए एग्जाम फॉर्म भराएगा आपका, ठीक, जब भी एग्जाम फॉर्म भरते हैं यहाँ पे आपका रिजल्ट दिखाएगा किस किस सेमेस्टर का रिजल्ट आ चुका है, ठीक। यहाँ पे ये देखिए एमबीबीएस कर रहे हो चाहे सेमेस्टर कर रहे हो कुछ भी। उसके बाद ये वाला admit card का सेक्शन है, यहाँ से आप admit card download कर लेते हैं। जैसे कि अभी semester 5 का admit card आया हुआ है मेरे प्यारे दोस्तों, तो यहाँ से आप semester 5 को क्लिक करेंगे, ठीक। ये देखिए मैं बड़ा कर लेता हूँ थोड़ा जूम करके, लिखा है admit card UG semester 5, यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आपको पूछ रहा है सेमेस्टर, आपका सेमेस्टर क्या है, तो semester 5 है जी, ऑप्शन दिया है। और जिस भी कैंडिडेट का download करना है उसका रोल नंबर डालना है। तो चलिए रोल नंबर हम डाल लेते हैं। जैसे कि रोल नंबर डालना है चार सौ चौदह सौ, ये हो गया रोल नंबर आप डाल लीजिए और यहाँ पे सर्च पे आप क्लिक कर दीजिए, ये सर्च वाले में, ठीक। ये सर्च हो गया, ये देखिए admit card आ गया, एकदम आ गया ना, आपके सामने करके दिखाया हूँ। अब करना क्या है, इसको यहाँ से आप सेव कर लीजिए। कैसे सेव, सेव कहाँ से करिएगा, तो यहाँ पे देखिए click here to print admit card और एक साइड में लिखा है go back to search again, इसको कीजिएगा तो फिर से आप वहीं पे चल जाएँगे। यहाँ पे करना है ब्लू वाले में click here to print admit card, इसको क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आप सेव कर लीजिए। ये जो ऊपर में सेव का ऑप्शन दिख रहा है इस पर सेव कर लीजिए, ठीक। ये सेव हो गया आपके गैलरी में। अब आप इसको ऐसा करके साइबर कैफे वाले को सेंड कर दीजिएगा, ठीक। साइबर कैफे वाले को सेंड कर दीजिएगा और वहाँ से प्रिंट करके निकाल लीजिएगा 5 रुपया में। नहीं तो अगर आप download करवाने जाइएगा साइबर कैफे से तो आपसे 20 रुपया ले लेगा और ऐसे में 5 रुपया में काम हो जाएगा।
बाकी आपकी मर्जी, आप क्या करना चाहते हैं। ऐसे थोड़ा सा टेक्निकल चीज़ सीखिए, मोबाइल में आगे बढ़िए और अपने दोस्तों को बताइए। किसी भी चीज़ को download करना है, कभी भी कभी भी कोई semester download कीजिएगा, रिजल्ट download कीजिएगा, यहाँ से ईजिली हो जाएगा, ठीक। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना यार, और पढ़ाई कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बहुत काम आएगा, सच बता रहा हूँ। And thank you, bye bye. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। पढ़िए, अपने हक के लड़िए, खुद भी बढ़िए, राज्य और देश को आगे बढ़ाइए।